StudyIQ I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका StudyIQ के यूट्यूब चैनल पे। तो जैसा कि आप जानते हैं कि StudyIQ ने एक बहुत ही अच्छा नाम बनाया है current affairs की तैयारी में, और current affairs को लेकर अक्सर स्टूडेंट्स के मन में डाउट्स भी बहुत से आते हैं। current affairs अगर UPSC IAS जैसे एग्जाम की बात करें तो उसमें एक बड़ा क्रूशल रोल भी प्ले करता है। तो आज के इस पर्टिकुलर सेशन में हमारे साथ मौजूद हैं Prashant Tiwari sir. Sir, welcome to our channel.
Thank you so much sir.
Sir is senior faculty here at StudyIQ और सर की स्पेशलाइजेशन है इन current affairs पर्टिकुलरली, और आप सब ने इनको the Hindu के सेशंस में ज़रूर देखा होगा। तो सर, कैसा लग रहा है आपको, पहले तो बताइए कि यहाँ पे आज हम एक इंटरेक्शन कर रहे हैं।
काफ़ी अच्छा लग रहा है और जैसे कि आपने कहा कि काफ़ी दिनों के बाद में मिलना हुआ और हमारा भी काफ़ी दिनों के बाद मिलना हुआ, तो काफ़ी अच्छा लगा।
बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल।
और मुझे ज़्यादा एक्साइटमेंट इसलिए थी कि हम कॉफ़ी पियेंगे <laughs> जो मेरी बात हुई थी सर से पहले, तो इसलिए ज़्यादा यहाँ पर। जैसा कि आप जानते हैं कि हम दोनों ही करंट अफेयर के बारे में StudyIQ I A S पर जो पूरा का पूरा मॉड्यूल है वो देखते हैं। तो ये जो डिस्कशन हमारा रहने वाला है ये करंट अफेयर से रिलेटेड ही रहने वाला है। करंट अफेयर क्यों इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी में कितनी वेटेज है, कैसे करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं फिर इसको।
तो सर बेसिक बातों से स्टार्ट करते हैं। आपने हमने भी तैयारी की हुई है और जो मुद्दे हम फेस करते थे आज भी लगता है कि वो मुद्दे लगभग वही मुद्दे हैं।
वही मुद्दे हैं।
तो नोट्स बनाने को सबसे पहले लोगों के मन में एक डाउट रहता है कि current affairs के क्या हम नोट्स बनाएं या नोट्स ना बनाएं।
हाँ, ये और ये सदियों तक चलता रहेगा, ये डाउट हमेशा चलेगा। तो मेरा तो सजेशन हमेशा से रहता है कि पर्सनली मैं हमेशा ये सजेस्ट करता हूँ कि नोट्स ना बनाइए। फिर भी कई सारे लोग होते हैं कि भाई हम तो ज़िद्दी हैं, हम तो बनाएंगे ही बनाएंगे, आइडियल हमें तैयारी करनी है। तो उसके नोट्स बनाने का सिंपल सा तरीका जो हमने कई बार डिस्कस किया है कई सारे सेशन के अंदर, कि जितने क्रिस्प और छोटे नोट्स बना सके, क्योंकि नोट्स बनाना ही इंपॉर्टेंट नहीं है।
बिल्कुल
बनाकर तो मैं गट्ठर बनाकर रख लूंगा, रद्दी में बेचना थोड़ी है, रिवाइज कर पाओ ये भी तो इंपॉर्टेंट है।
बिल्कुल जी।
तो मेरा पहला सजेशन ये है कि नोट्स ना बनाएं, क्योंकि और इंस्टीट्यूट के अंदर में StudyIQ में भी कंटेंट की पूरी टीम है जो आपके लिए कंटेंट बना रही है। तो स्मार्ट वर्क की तरफ आप ज़्यादा जा सकते हैं, अपना टाइम करंट अफेयर से बचाकर अपना स्टैटिक पर लगा सकते हैं, क्योंकि जो आपको मार्क्स दिलाएगा, जो एग्ज़ाम क्लियर कराएगा, वो स्टैटिक ही कराएगा।
करंट अफेयर एक क्वेश्चन है। अब आप पहले दिन से, जैसा कि नोट्स की बात हो गई सर, तो क्या पहले दिन से ही नोट्स बनाने चाहिए? आप और मैं अभी ऑफ कैमरा डिस्कस कर रहे थे, तो जैसा आपने मुझे सजेस्ट किया कि पहले दिन में ये किसी को पता ही नहीं होता है कि क्या नोट्स बनाने हैं क्या नहीं बनाने, ये वाली परेशानी
हम्म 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 बिल्कुल। यहाँ पर एक्चुअली सिलेबस को और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को क्योंकि हम स्टार्टिंग में नहीं रेफर करते तो हमें हर चीज़ इंपॉर्टेंट लगती है। जब हर चीज़ इंपॉर्टेंट लगती है तो हम कोशिश करते हैं कि कुछ भी हमसे छूटे ना, और उस चक्कर में इतना बल्कि पूरा थब्बा बन जाता है <laughs> कि उसको रिवाइज करना अपने आप में एक चैलेंज हो जाता है।
रिवाइज ही करना।
बिल्कुल सर, और आपने एक ये भी मेरे साथ कई बार मुझे भी सजेशन की थी मेरी तैयारी के दौरान कि जब भी करंट अफेयर के नोट्स बनाने हैं तो वो ए फोर शीट को आपने सिखाया था कि वो <laughs> फोल्ड कर लो।
<laughs> हाँ, कि ए फोर शीट फोल्डर ले लीजिए, चार फोल्डर ले लीजिए, उन पे G S paper one, G S paper two, G S paper three, G S paper four ऐसा लिख दीजिए, जिससे आपको नोट्स को ऐड ऑन करने में आसानी रहेगी। मान के चलिए आज के दो महीने बाद में कोई करंट अफेयर सेम टॉपिक का मिलता है, तो आप उस फोल्डर को ओपन करके वहां पर ए फोर शीट में उसको ऐड कर सकते हैं। पहला पॉइंट, नोट्स नहीं बनाए तो बेहतर है, जो समय बच जाए। फिर भी आप अगर बनाना चाहते हैं तो जितना क्रिस्प आप बना पाएँ वो ज़्यादा आपके लिए ठीक रहेगा।
बिल्कुल, क्योंकि यहाँ पे एस्पिरेंट्स को ये भी चीज़ समझनी चाहिए कि देखो आप लोग एग्जाम की तैयारी से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या कर रहे हो, एग्जाम से एक दिन पहले की तैयारी। तो अगर आपके नोट्स बने वो ऐसे हों कि एक दिन पहले उनको अच्छे से रिवाइज कर सके। अब सर नोट्स जो हैं वो बनेंगे सोर्सेज से, और सोर्सेज में current affairs के बहुत सारा पूरा मटेरियल है, डाउन टू अर्थ है, योजना है, पी आई बी है, कुरुक्षेत्र है, इनमें से आधे से ज़्यादा <laughs> आप ही पढ़ाते हैं। <laughs> तो आपको काफ़ी एक्सपीरियंस होगा कि सोर्सेज कौन से अच्छे हैं और किस सोर्स का यूपीएससी के किस स्टेज में क्या रेलेवेंस रहता है। तो you are associated with newspaper as well, P I B as well and Yojana Kurukshetra, ये भी आपका फोर्टे है। तो यहाँ पर आप कुछ क्लैरिटी देंगे कि किस चीज़ की रेलेवेंस कहाँ पर आके बन रही है?
देखिए, योजना और कुरुक्षेत्र सबसे ज़्यादा इनकी इंपॉर्टेंस हमेशा मेंस में ही रहेगी, क्योंकि योजना और कुरुक्षेत्र आपके करंट अफेयर को कवर नहीं कर रहे हैं, वो किसी ना किसी इशू को कवर कर रहे हो। और जो प्रीलिम्स में या मेंस में करंट अफेयर ओरिएंटेड क्वेश्चंस आएंगे, देखिए दो बहुत बड़ा डिफरेंस है। एक, प्रेसिडेंट कौन बने ये करंट अफेयर है, प्रेसिडेंट क्या है, उनका इलेक्शन कैसे होता है, उनके पास में क्या पावर है, ये इशू है।
बिल्कुल।
तो इशू बेस्ड जो क्वेश्चन आएंगे या फिर जो करंट अफेयर बेस्ड क्वेश्चन आएंगे, पहले इन दोनों में डिफरेंस हमें समझना पड़ेगा।
बिल्कुल।
तो जो करंट अफेयर बेस्ड क्वेश्चन आएंगे वो आपको न्यूज़पेपर और मैगजीन से कवर हो, और इशू बेस्ड जो क्वेश्चंस आते हैं वो न्यूज़पेपर का एनालिसिस, जो एडिटोरियल एनालिसिस हम बोलते हैं, योजना हो गया, कुरुक्षेत्र हो गया, यहाँ से कवर होगा।
ठीक है।
तो प्लीज़ इस चीज़ को क्लियर रखिए कि योजना और कुरुक्षेत्र प्रीलिम्स के लिए उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके लिए आप न्यूज़पेपर, पी आई बी इन चीज़ को फॉलो कर सकते हैं जो करंट अफेयर बेस्ड क्वेश्चन आते हैं।
सो, जैसा सर ने बताया हमें, कई बार एस्पिरेंट्स कंफ्यूज होते हैं कि जब हम मंथली मैगजीन या मंथली कंपाइलेशन बोलते हैं तो उसमें योजना कुरुक्षेत्र को भी वो उसी डोमेन या उसी कैटेगरी में समझ लेते हैं। सो, हमें बेसिकली इसको समझना है कि योजना कुरुक्षेत्र क्योंकि मुद्दे की बात करते हैं, एक ही मुद्दे के कई आर्टिकल्स आते हैं, तो वो थ्री सिक्सटी डिग्री एनालिसिस भी होता है एंड कॉन्सिक्वेंटली वो फिर हमें योजना कुरुक्षेत्र मेंस में हेल्प करते हैं कि किसी भी तरीके का सवाल आए वो हम लिख सकते हैं।
जी सर।
तो सर इसमें न्यूज़पेपर की एक रेलिवेंस रहती है। तो एक बड़ा मैंने भी फील किया था अपनी तैयारी की स्टार्टिंग में कि एक दिन मुझसे न्यूज़पेपर छूट गया, मन में बड़ी आत्मग्लानि फील होती है कि यार अगर इधर से ही सवाल बन गया मैं क्या करूँगा।
तो ये सबसे बड़ा रहता है, भाई कल का न्यूज़पेपर छूट गया तो कल वाला न्यूज़पेपर लेकर बैठूं या आज का पढ़ूं।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो मेरा और हमारा दोनों का ही सजेशन है इस मामले में कि करंट अफेयर में कुछ भी बैकलॉग नहीं होता। अगर वो न्यूज़ इंपॉर्टेंट है यूपीएससी के लिए तो रिपीट होगी, और अगर वो रिपीट है तभी इंपॉर्टेंट है।
बिल्कुल।
ठीक है, वंस इन अ वाइल आई हुई चीज़, बहुत रैंडम क्वेश्चन अगर कोई बनाएगा यूपीएससी में तो आने के चांस है, वरना जो रिपीट है, जैसे आप देखेंगे यूनिफॉर्म सिविल कोड, अगर वो रिपीटेड न्यूज़ में आ रहा है तो ऐसा नहीं है कि आपने एक दिन नहीं पढ़ा अगले दिन नहीं आएगा, वो आएगा। तो करंट अफेयर में बैकलॉग नाम की कोई चीज़ नहीं होती। पिछला मिस किया, गिल्ट रखने की ज़रूरत नहीं है, आत्मग्लानि कुछ रखने की ज़रूरत नहीं है, अगले दिन से शुरू करने आप कर दीजिए।
बिल्कुल। यहीं से एक और मुद्दा बनता है हमारे सामने कि आ, स्टार्ट कब करें हम। तो जैसा सर ने बताया है कि क्योंकि बैकलॉग है ही नहीं, तो इससे क्या सर हम ये भी कह सकते हैं कि जैसे बिगिनर पूछता है कि मैं किस डेट से किस डेट के पढ़ूं, तो जिस भी डेट से आप स्टार्ट कर रहे हैं वही समय सही है।
हाँ, जब जागो तभी सवेरा।
बिल्कुल सर।
तो आप जहाँ से आपकी इच्छा करें, जब मतलब आप सोचिए, आप अगर जून में है तो आप ये नहीं कहेंगे कि मैं जनवरी से लेकर अभी तक करूँगा पहले, वो फीजिबल भी नहीं हो और प्रैक्टिकल भी। आप जून से शुरू कर लीजिए, बाद में जब आपके पास टाइम लगे आप अपनी स्टैटिक को कवर कर लें, तैयारी अच्छी चले, तो आप पीछे का कवर कर सकते हैं मंथली मैगजीन्स के थ्रू। तो मंथली मैगजीन कौन सी करनी चाहिए और उसके नोट्स, ये आपने कहा था कि उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, तो एक बार आप बताइए स्टूडेंट्स को कि क्या मंथली मैगजीन के भी नोट्स हमें बनाने चाहिए,
अ, वैसे तो सर अ, जैसा आपने बताया कि नोट्स बनाने में देखो टाइम लगता है, और जब हम तैयारी स्टार्ट करते हैं अगेन मंथली मैगजीन में भी हर चीज़ हमें इंपॉर्टेंट लगती है, तो वहाँ पे भी अगर हमने नोट्स बनाने स्टार्ट कर दिए तो वो भी बल्कि बन जाएंगे। दूसरी बात यह कि जैसे हम एसोसिएटेड हैं, हमें पता है कि यहाँ पर StudyIQ भी अपनी मंथली मैगजीन बनाती है, उस टीम के साथ हमारी इंटरेक्शन होती है, तो बहुत एफर्ट लगता है उस कंटेंट को बनाने में, उसकी एक्स्ट्रापोलेशन करने में और उसको एक स्ट्रक्चर दे के बिल्कुल टू the point बात रखने में। तो ऑलरेडी जब किसी ने इतनी मेहनत आपके लिए कर रखी है, वो ऑलरेडी नोट्स की फॉर्म में है, उसका हम और <laughs> ये तो हाँ रायता फैलाने वाली बात हो जाएगी।
क्यों नोट्स बनाने हैं? हाँ, वो कहते हैं ना बाल की खाल निकालना, वो क्यों करें?
तो एक फ़ायदा तो यहाँ पे मंथली मैगजीन का ये है।
दूसरी बात यह है कि सर जैसा आपने एक सिखाया था कि एक ए फोर शीट को हम चार हिस्सों में ऐसे फोल्ड करते हैं, वो चार कॉलम्स बन जाते हैं। तो मंथली मैगजीन हम पढ़ भी रहे हैं तो उसके भी क्या है कि उसको पढ़ने की तीन चार स्टेजेस होती हैं। बल्कि यूपीएससी में कुछ भी हम पढ़ रहे हैं वो तीन रीडिंग्स तो लगेंगी ही लगेंगी। पहली रीडिंग में हम सिर्फ मुद्दे को समझते हैं, दूसरी रीडिंग में हम कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों को सर्कल कर सकते हैं, अंडरलाइन कर सकते हैं, तीसरी रीडिंग में हम जब रिवाइज करेंगे तब सिर्फ पिन पॉइंटेड चीज़ों पर हमारा ध्यान पड़ेगा, क्योंकि तब तक हमने और भी बहुत कुछ जान लिया होगा।
जानते हो
और फिर प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से मान लो हमने उस ए फोर शीट के कॉलम में अपना कंटेंट लिख दिया, तो ये तरीका नोट्स बनाने का कि सौ पेज की कंपाइलेशन को हमने कंडेंस करके उसे तीस पेज की बनाना है। सौ पेज की कंपाइलेशन को दो सौ पेज की बनाना ऑब्जेक्टिव नहीं है।
ये बात तो। अच्छा सर एक क्वेश्चन और, क्या आप मतलब डेली खाना खाते हैं या पूरे महीने का खाना एक बार खा लेते हैं?
डेली डे, डेली में भी तीन बार हमें ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर ऐसा रहेगा।
<laughs> डेली खाना। <laughs> तो ये क्वेश्चन बड़े बड़ी बार आता है कि भाई क्या किया जाए कि मंथली मैगजीन ही पढ़ ली जाए, अखबार को छोड़ दिया जाए।
अखबार को छोड़ दिया जाए।
मैंने इसीलिए इसको किया कि भाई जैसे खाना खाने के बराबर ही है, आपको जीने के लिए खाना खाना है, यूपीएससी के लिए करंट अफेयर है। तो क्या महीने में एक साथ मैगजीन को उठाकर गट्ठर बनाकर बैठ जाए?
नहीं, ऑब्वियसली ये तो इंडाइजेशन <laughs> हो जाएगी, दस्त लग सकते हैं current affairs के, तो उससे हमें बचना है। बिल्कुल बिल्कुल।
मतलब डेली अगर पढ़ेंगे तो हमें बेनिफिशियल रहेगा। तो सर कहना चाह रहे हैं कि डेली न्यूज़पेपर पढ़ना है, मंथली मैगजीन आपको रिवीजन में हेल्प करेगी और कंसोलिडेट करने में हेल्प करेगी, ना कि वो आपके न्यूज़पेपर को सब्स्टिट्यूट करेगी। और
और इसमें सर एडिटोरियल का पॉइंट आपने एक बड़ा अच्छा बताया था कि मंथली मैगजीन में क्योंकि पॉइंट्स फॉर्म में और नोट्स की फॉर्म में चीज़ें होती हैं, तो जो एडिटोरियल्स हमें एक पर्सपेक्टिव बताते हैं कि कई विद्वान लोग अपने आर्टिकल्स लिखते हैं। इंडियन एक्सप्रेस के सी राजा मोहन साहब है, the Hindu के भी आप बहुत सारे बहुत सारे लोग हैं जो कई दिग्गज लोग हैं जो लिखते हैं, तो उनके विचार हम पेपर में अपने विचार बनाकर प्रेजेंट कर सकते हैं।
हाँ, बहुत सारे लोग, हाँ बिल्कुल एग्जैक्टली,
तो मंथली मैगजीन कहीं ना कहीं इस चीज़ में भी लैक करती है, तो I think newspaper हाँ ज़रूरी है।
newspaper analysis ज़रूरी है, डेली पढ़ना ज़रूरी है। अच्छा सर, अब पढ़ तो लिए, रिवाइज कैसे करें?
रिवीजन के सर देखो एग्जैक्टली तो दो तीन इसके भी स्टेजेस रहते हैं। अर्जित किया हुआ ज्ञान काफ़ी नहीं होता, हमें पहले तो पता होना चाहिए कि जो हमने पढ़ा है वो यूज़ कहाँ होगा। तो इसमें एक तो एम सी क्यूज़ की प्रैक्टिस, और एम सी क्यूज़ की प्रैक्टिस के साथ साथ कुछ मेंस के आंसर भी हमें लिखने चाहिए, जिसमें हो सकता है कि डायरेक्ट क्वेश्चन मेंस पे ना हो, तो करंट को उसमें कैसे एडजस्ट करें, कैसे उसका रेलेवेंस या उसकी एग्जाम्पल के तौर पे उसे बताएं, ये एक चीज़ रहेगी। एंड रिवीजन मेरे हिसाब से वीकली और मंथली और फिर सिक्स मंथली, इस तरह से कर सकते हैं।
रिवीजन आपके लिए एग्जाम के लिए बहुत ज़रूरी है। रिवीजन किए बिना अगर आप आगे जाएंगे तो आपने चाहे जितना अच्छा पढ़ लिया हो, आप करंट अफेयर पे या एग्जाम में कभी भी सक्सेसफुल नहीं हो पाएंगे। तो सर हमने बच्चों को मेरे ख्याल में बहुत ज़्यादा परेशान कर दिया कि ये चीज़ें हैं, ऐसी सारी चीज़ें हैं। तो क्या StudyIQ I A S पे हमारे पास में ऐसा कोई सॉल्यूशन है इसका, वन स्टॉप सॉल्यूशन?
Uh, ji sir, definitely StudyIQ है ही इन चीज़ों के लिए जाना जाता है। तो एक तो हमारे ही देखो यूट्यूब पे तो सभी को पता होगा कि किस तरह से हम current affairs को काफ़ी इलैबोरेटली कवर करते हैं। सर the Hindu करते हैं, मुझे इंडियन एक्सप्रेस <laughs> उसके साथ मैं जुड़ा हुआ हूँ, तो वहाँ पर एक सोर्स तो हमारा है। इसके साथ थोड़ी एक्स्ट्रापोलेशन करनी होती है कि हम सब जानते हैं कि इनके अलावा भी बहुत अखबार हैं, डाउन टू अर्थ और पता नहीं क्या क्या है, तो वहाँ पे कंपाइलेशन आ जाती है। कंपाइलेशन पढ़ने के साथ साथ रिविजन करना और उसके टेस्ट देना, ये भी एक स्टेज है। ये सारी चीज़ें पी टू आई में कवर्ड है।
तो एक बार ज़रा पी टू आई के बारे में बता देते हैं, जिससे स्टूडेंट्स की जो परेशानी है वो क्या हो जाए, सुलझ जाए।
सुलझ जाए।
जी सर, तो पी टू आई में हम क्या क्या चीज़ें प्रोवाइड कराने वाले करंट अफेयर से रिलेटेड सर?
Uh, तो सर जैसा पी टू आई, जिनको इसका फुल फॉर्म नहीं पता, तो it stands for prelims to interview. तो क्योंकि जैसा इसका नाम है, काम भी इसका वैसा ही है कि हर स्टेज की इसने तैयारी करवानी है। तो इस तैयारी के लिए एक तो हमारा करंट अफेयर प्रोग्राम है जिसको हम कैप कहते हैं। डेली इसकी वीडियोस जाती हैं और उसमें हर सोर्स को कवर करने की कोशिश की जाती है कि सिर्फ ऐसा नहीं कि सिर्फ इंडियन एक्सप्रेस या Hindu, Indian Express, Hindu, P I B, Down to Earth, Science Reporter और भी बहुत से सोर्सेज हैं जिनको रेफर करके डेली बेसिस पे कॉम्प्रिहेंसिवली इनकी वीडियोस आती है। उसका पी डी एफ भी मिलता है जिसको बच्चा रोज़ डाउनलोड करके पढ़ सकता है। और जैसा आपने बताया कि नोट्स का काम काफ़ी आसान हो जाता है, तो खुद के नोट्स बनाने के बजाय उन्हीं को पढ़ के वहाँ पे स्क्रिबलिंग कर लो, वहीं पे अपना कुछ मार्किंग कर दो, तो वो एक काम आता है।
और साथ में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ सर जो इस बैच में आपको मिलता है, टेस्ट।
बिल्कुल सर।
करंट अफेयर आपने पढ़ लिए, अपने आप को चेक कैसे करोगे कि जो पढ़ा है वो एग्ज़ाम के लिए रेलेवेंट पढ़ा है या फिर एग्ज़ाम में आप याद कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो। तो उसके लिए टेस्ट सीरीज़, एक तो वीकली क्वेश्चंस भी आपको करंट अफेयर बेस्ड मिलते हैं, प्लस में जो प्रीलिम्स के टेस्ट सीरीज़ है हमारी पी टू आई बैच में, वो भी करंट अफेयर बेस्ड, उसके अंदर में क्वालिटी क्वेश्चंस, प्लस में जो आज का पैटर्न है यूपीएससी का उसके अकॉर्डिंग, कि एक स्टेटमेंट पता होने से नहीं चलेगा अब काम, अब सब कुछ आपको पता होना चाहिए, तो एलिमिनेशन एलिमिनेट हो गया है।
हाँ, वो खत्म खत्म हो चुका है।
<laughs> ठीक है, पी टू आई एक बहुत ही शानदार अपॉर्चुनिटी है आप सभी के लिए।
<laughs>
और प्रीलिम्स टू interview, आपको किसी भी चीज़ की टेंशन नहीं लेनी, आपको बस एनरोल करना है, बाकी सारी जिम्मेदारी आप मुझ पे और चंदन सर पे और हमारी पूरी टीम के ऊपर में छोड़ दीजिए। चलिए सर, तो अपने डिस्कशन को हम यहीं समेटते हैं। बहुत ही अच्छा लगा आप आपस में हम दोनों के एक दूसरे से बात करके।
जी सर, बिल्कुल सर। अपने शेड्यूल से हमने एक वार्तालाप का समय निकाला और हम उम्मीद करते हैं कि इस वार्तालाप से आप सभी के भी काफ़ी डाउट्स जो current affairs को लेके लगते हैं उसको हम डीमिस्टिफाई कर पाएं, क्योंकि current affairs को ना अगस्त्य मुनि या किसी दानव की तरह समझना शुरू कर दिया है।
<laughs> हाँ समझ लीजिए।
हमें इसको अपना दोस्त बनाना है, मित्र बनाना है। तो सर और मैं हैं ही, अब आपसे बस यही निवेदन रहेगा कि आप इसमें एनरोल करके अपने current affairs की तैयारी को सही डायरेक्शन देते रहें।
तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए। बाय बाय, टेक केयर दोस्तों।
नमस्कार।
StudyIQ I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।